डोसा तो आपने बहुत बार खाया होगा, लेकिन ये डोसा गेहूँ के आटे से तैयार किया है। खाकर कोई भी नहीं पहचान पाता कि ये गेहूँ के आटे से बनाया हुआ है और साथ में चटपटा आलू मसाला और सुपर टेस्टी चटनी। और किस वजह से डोसा तवे पर फैल नहीं पाता और परफेक्ट डोसा कैसे बनाए गेहूँ के आटे से 100 परसेंट क्रिस्पी और सुपर टेस्टी। इन सभी बातों को मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करने जा रही हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो डोसा बनाने के लिए यहाँ पर एक बड़ा चम्मच गेहूँ का आटा और एक चम्मच सूजी और और डोसे में थोड़ा सा खटास लाने के लिए एक चमचा दही डालकर और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर इसको मिक्स कर लेंगे। और यदि आपके पास मेजरिंग कप हो तो उससे सभी चीज़ों को एक एक कप नाप कर ले सकते हैं। और इसमें अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर लम्स फ्री फ्री बैटर बनाएँगे। इस बैटर को दो तीन मिनट तक फेंटेंगे जिससे ये बैटर हल्का हो जाएगा और अब 10 मिनट इसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब चटनी बनाने के लिए नारियल, कच्चा नारियल ले लेंगे और इनको बारीक पीस लेंगे और भुनी हुई मूंगफली और थोड़ा सा हरा धनिया और दो हरी मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा दही और थोड़ा पानी डालकर इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम चटनी में छोंक लगाएँगे तो इसके लिए यहाँ पर ऑयल गरम कर लेंगे और इसमें डाल देंगे राई के दाने और साबुत हरी मिर्च को बारीक बारीक काट कर डाल देंगे और कड़ी लीव्स, यदि कड़ी लीव्स नहीं है तो आप धनिए के पत्ते डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने धनिए के पत्ते डाल दिए हैं और इनको इस तरह से हिला हिला कर अच्छे से हम छोंक तैयार कर लेंगे और जो हमने पेस्ट बनाकर रखा था उसके ऊपर इसको डाल देंगे। ये देखिए तैयार है हमारी सुपर टेस्टी नारियल की चटनी। तो अब हम आलू मसाला तैयार करेंगे तो इसके लिए यहाँ एक पैन में ऑयल गरम कर लेंगे। जब ऑयल गरम हो जाए तो यहाँ पर आधा चम्मच राई के दाने या सरसों के दाने डाल सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज डालकर इसको फ्राई कर लेंगे। जब ये हल्का सा भुन जाए तो हरी मिर्च डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर डालकर इसको फ्राई कर लेंगे। तो अब इस स्टेज पर इसमें हम तो डाल देंगे मटर के दाने। अब तो अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जिंजर डाल दिया है और जिंजर को भी हम अच्छे से भून लेंगे। अब थोड़ा हल्दी पाउडर डाल देंगे और थोड़ा धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर इन सभी को इस मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी डाल देंगे जिससे कि हमारे जो मटर के दाने हैं वो भी अच्छे से गल जाएं। अब इसमें एक उबाल आने देंगे। जब उबाल आ जाए तो इसमें बॉईल किए हुए दो बड़े आलू डाल दिए हैं और इनको डालकर इस मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मसाले से बिल्कुल लथपथ हो गए हैं। तो अब इसमें हमें हरा धनिया डालकर भी मिक्स कर लेना है। तो तैयार है हमारे चटपटे आलू मसाला।
अब दस मिनट हो चुके हैं तो अब इस बैटर में हम आधा छोटा चम्मच डाल देंगे बेकिंग पाउडर और इसको मिक्स कर लेंगे। तैयार है बैटर हमारा डोसा बनाने के लिए। तो अब हम तवे को गरम करेंगे और उसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इसको तेज़ गरम कर लेंगे जिससे कि इसका टेम्परेचर हाई हो जाए और इस तरह से हम इसको कपड़े से पोंछ देंगे। अब इसको पानी डालकर हम तवे का टेम्परेचर लो कर लेंगे और गैस की फ्लेम लो कर रखेंगे और अब इस तवे पर बैटर डालकर इसको फैला लेंगे और इससे आपका जो बैटर होगा वो बहुत अच्छी तरीके से फैलेगा। पहले तवे को ग्रीस करना है ऑयल से और फिर उसको थोड़ा ठंडा कर लेना है पानी डालकर और फिर अच्छे से पोंछ कर हमें बैटर को फैलाना है। इससे हमारा डोसा बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। अब यहाँ पर कोई भी चटनी, यहाँ पर मैंने शेजवान चटनी डाली है तो इसको आप अंदर डोसा आलू मसाला भी भर सकते हैं। तो ये देखिए परफेक्ट डोसा हमारा बनकर तैयार हुआ है, वो भी आटे से। तो अब दूसरा डोसा बनाकर दिखाती हूँ इसी तरीके से। तेल से ग्रीस किया, कपड़े से पोंछा, तवे का टेम्परेचर पानी डालकर लो किया, गैस की फ्लेम को लो किया और फिर से बैटर फैलाया। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट डोसा बनकर तैयार होगा। इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और बिल्कुल नहीं लग रहा है कि ये आटे का डोसा है। और इस पर कोई भी आप प्लेन डोसा भी खा सकते हैं या कोई सॉस भी लगा सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा देखने में लग रहा है। आप यकीन नहीं मानेंगे, ये बिल्कुल भी टेस्ट में नहीं लगता कि आटे का डोसा है। तो अब मैं बताती हूँ आपको, यदि आपका तवे का टेम्परेचर हाई होगा तो आपका डोसा बिल्कुल भी फैलेगा नहीं। जैसे मैंने बताया है आपको, इसी तरह से आप बनाएंगे तो परफेक्ट डोसा बनकर तैयार होगा। गरम तवे पर कभी भी हम का बैटर डालकर फैलाते हैं तो वो फैलता नहीं है इसी तरह से, इसलिए हम इसको पानी डालकर थोड़ा लो कर लेते हैं टेम्परेचर को, फिर हमारा परफेक्ट डोसा बनता है। तो ये देखिए तो तैयार है हमारे आटे से बना हुआ super tasty perfect dosa, hundred percent crispy. यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अच्छा सा कमेंट दीजिए और मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।